नमस्कार दोस्तों, जानो टीवी में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के समय में बहुत तेज़ी से महिला और पुरुष hastmaithun की समस्या से ग्रसित हैं। अगर मेडिकल साइंस की बात करें तो महिला और पुरुषों में होने वाला नॉर्मल समस्या है, लेकिन अगर कोई इंसान हद से ज़्यादा hastmaithun करता है तो यह उसके शरीर में बीमारी का रूप ले लेती है, जिसके कारण इंसान शारीरिक और मानसिक रूप से अस्वस्थ हो जाता है। इतना ही नहीं, ये समस्या कभी भी इंसान को मानसिक रूप से भी कमज़ोर बना देती है। आज इसी के बारे में साइंस के अनुसार जानने की कोशिश करेंगे, उन बीमारियों के बारे में जो बीमारी ज़्यादा hastmaithun करने से होती हैं। तो आइए इसके बारे में जानते हैं विस्तार से कि hastmaithun करने वाले लोगों में किस तरह की बीमारियां होती हैं। एस्ट्रोफोबिया, साइंस के अनुसार ज़्यादा hastmaithun करने वाले लोग एस्ट्रोफोबिया नामक बीमारी से ग्रसित हो जाते हैं, जिसके बाद उनके शरीर में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कमी हो जाती है। इन हार्मोन्स की कमी हो जाने के बाद पुरुष मानसिक रूप से अस्वस्थ रहने लगते हैं तथा भविष्य में उन्हें पिता बनने में कभी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। इतना ही नहीं, इस बीमारी से ग्रसित होने के बाद पुरुषों में संबंध बनाने की चाहत भी समाप्त होने लगती है। इसलिए पुरुषों को ज़्यादा hastmaithun करने से बचना चाहिए और अगर उसे किसी प्रकार की समस्या होती है तो उसे अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। दूसरा है सूजक। पुरुषों में सूजक की बीमारी ज़्यादातर उन पुरुषों को होती है जो ज़रूरत से ज़्यादा hastmaithun करते हैं। इस बीमारी के कारण पुरुषों के जननांग में सूजन की समस्या उत्पन्न हो जाती है तथा उनके जनन अंग संक्रमित हो जाते हैं। इतना ही नहीं, इस बीमारी से ग्रसित होने के बाद पुरुषों को यूरिन करने में जलन और असहनीय दर्द होता है। अगर किसी पुरुष को ऐसी समस्या होती है तो उसे डॉक्टर के पास जाना चाहिए और हद से ज़्यादा hastmaithun नहीं करना चाहिए। इससे पुरुषों के स्वास्थ्य भी स्वास्थ्य तथा सेहतमंद आप hastmaithun ना करने से हो सकते हैं। लिकोरिया, वैसे महिला जो कुंवारी होती है उन महिलाओं में लिकोरिया की समस्या ज़्यादा hastmaithun करने के कारण होती है, क्योंकि hastmaithun करने के बाद उसके जननांग में मांसपेशियों में खिंचाव आ जाता है, जिसके कारण कभी-कभी इसके ओवरीज में संक्रमण की समस्या हो जाती है, जिससे ये महिलाएं लिकोरिया नामक बीमारी से ग्रस्त हो जाती हैं। इस बीमारी से ग्रसित होने के बाद महिलाओं के जननांग से सफ़ेद द्रव का स्राव होता है, जो महिलाओं के लिए खतरनाक माना जाता है। अगर किसी महिला को ऐसी समस्या होती हो तो उसे शीघ्र डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, क्योंकि इस बीमारी के कारण कभी-कभी महिलाओं के गर्भाशय भी खराब हो जाते हैं और उनके भविष्य में मां बनने से बहुत ज़्यादा उनको परेशानी होनी थी है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ ये वीडियो पसंद आया होगा और मैं ये भी आशा करता हूँ अगर ये आदत आपको लगी है तो इसे तुरंत छोड़ें और अच्छे भविष्य में अच्छे स्वास्थ्य की कामना करें। यदि आपने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।